Hello friends, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज का हमारा वीडियो लेक्चर होने जा रहा है लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के बारे में। अगर आपने हमारे चैनल के रेगुलर व्यूअर हैं और अगर आप हमारे शॉर्ट्स को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि एक शॉर्ट हमने अपने चैनल पे अपलोड किया था इसी टॉपिक पे, जो कि था फ्री लीगल एड के बारे में कि कौन-कौन वो लोग हैं जिनको फ्री में लीगल एड सरकार प्रोवाइड करती है, वो कौन-कौन से क्लॉजेज हैं, अगर आप उन क्लॉजेज को फुलफिल करें तो आपको फ्री में लीगल एड मिलेगी। और इसी वीडियो के फॉलोअप में कई क्वेश्चंस आए, कई क्वेरीज आई, कई सजेशंस आए कि सर इस टॉपिक से रिलेटेड और भी आप वीडियोस बनाइए और भी हमें बताइए कि इसमें और क्या होता है। तो हमें लगा कि क्यों ना इसके ऊपर एक पूरा वीडियो लेके आया जाए और एक वीडियो सीरीज हम लेके आए। ठीक है सर, तो आज हम पढ़ेंगे लीगल सर्विस अथॉरिटीज के बारे में। उसको शुरू करने से पहले इसके तीन रेलेवेंस को जान लेते हैं कि इसको पढ़ना क्यों जरूरी है। प्रेजेंट टाइम में इसके तीन रेलेवेंस, पहला तो आप सब जानते हैं, जितने भी लॉ स्टूडेंट्स हैं आप समझ भी चुके होंगे अभी तक कि अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं या रह चुके हैं या आप अभी हायर स्टडीज में हैं या आगे आप लोअर स्टडीज में हैं, सीनियर हैं, जूनियर हैं, आपने कभी ना कभी लीगल सर्विस अथॉरिटी नाम का शब्द तो सुना ही होगा। और ज्यादातर जो लॉ स्टूडेंट होते हैं उनकी पहली या दूसरी इंटर्नशिप जो होती है वो सालसा, डालसा या नालसा के ऑफिस में ही होती है। नालसा तो आप खैर बाद में जाते हैं, लेकिन लीगल सर्विस अथॉरिटीज में ज्यादातर बच्चे अपनी इंटर्नशिप करते हैं, शुरुआती इंटर्नशिप, क्योंकि करना आसान है, ईजिली एक्सेसिबल है, हर डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल होता है। दूसरा रेलेवेंस है, अगर आप एक नेचुरल पर्सन है, यानी कि अगर आप बिलोंग नहीं करते हैं कौन से बैकग्राउंड को, लॉ बैकग्राउंड को, तो भी आपके लिए जानना जरूरी है कि लीगल सर्विस अथॉरिटी है क्या। मेरा यकीन मानिए आपको ये जान के बहुत खुशी होगी कि कई लोग ऐसे होते हैं जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते हैं लीगल हेल्प को, लेकिन उनको लीगल असिस्टेंस, लीगल हेल्प चाहिए होती है। तो इस स्कीम के अंडर में सरकार आपको फ्री में वकील प्रोवाइड करती है। और भी बहुत सारी स्कीम्स है, कंपनसेशन का भी प्रोविजन है। तो ऐसी बहुत सारे एंगल्स हैं जो लीगल सर्विस अथॉरिटीज का जो एक्ट है वो कवर करता है, तो उससे रिलेटेड ये वीडियो लाना जरूरी था। और साथ ही साथ तीसरा, जो हर लॉ स्टूडेंट छत्तीसगढ़ में जिसका इंतजार कर रहा है, हर लॉ ग्रेजुएट इंतजार कर रहा है, फाइनल ईयर स्टूडेंट इंतजार कर रहा है, वो है एडीपीओ का, कि एडीपीओ का फॉर्म कब आएगा, एडीपीओ की नोटिफिकेशन कब आएगी, छत्तीसगढ़ एडीपीओ का कब निकलेगा नोटिफिकेशन। तो मैं उनके लिए भी बताना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ एडीपीओ का नोटिफिकेशन जल्दी आने की उम्मीद है। और छत्तीसगढ़ एडीपीओ में सिलेबस में माइनर एक्ट्स में लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट भी एक टॉपिक है, तो हमें लगा कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाना बहुत जरूरी है। तो ये वीडियो लेक्चर यहां से शुरू हो रहा है। ये एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है, इसमें हम कवर करेंगे आगे जाके पूरे के पूरे एक्ट को। ऑल्दो छत्तीसगढ़ जो एडीपीओ है उसमें पूरा का पूरा जो एक्ट है वो नहीं आता है, केवल तीन चैप्टर्स आते हैं, लेकिन पूरा पढ़ लें तो हमारा कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि अगर हम पढ़ेंगे तो नॉलेज हमारी ही इनहेंस होनी है। ठीक है सर, तो आज हम कवर करेंगे लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट को, उसके बेसिक्स को समझेंगे, उसका इंट्रोडक्टरी वीडियो है ये, इसको ध्यान से देखिएगा ताकि आप पूरा एक्ट एक गो में खत्म कर पाएं। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
तो जैसा कि आपको पता है, अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता होगा कि हम किसी भी वीडियो को शुरू करने से पहले उसके स्क्रैच को, उसके बेस को बिल्ड करते हैं। तो यहाँ हम बेस को बिल्ड करेंगे कैसे, हम समझेंगे टर्मिनोलॉजी को कि सर ये टर्मिनोलॉजी को ही ब्रेक डाउन करके अगर हमें कुछ समझ में आ रहा है तो क्या बुराई है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्या है, Legal Services Authority, यही लिखा था ना यहाँ पे, Legal Services Authority. इन तीनों वर्ड्स को ही ब्रेक डाउन करके देख लेते हैं। लीगल से आप क्या समझते हैं? अगर मैं आपसे इन जनरल पूछूं, अगर अगर आप किसी एक थर्ड पर्सन से पूछे, कोई ऐसा व्यक्ति जो लॉ बैकग्राउंड को बिलोंग ना करता हो, तो वो लीगल का मतलब क्या बताएगा? कोई चीज जो लॉ से रिलेटेड हो, कोई चीज जो कि बात कर रही हो किसी लॉ की या किसी अथॉरिटी की, बस यही मतलब है लीगल का। और हमें यहां से यही समझना है। लीगल का मतलब यहां देखते हैं, कोई चीज पर्टेनिंग टू लॉ, यानी कि जो लॉ से रिलेट कर रही हो, और साथ ही साथ लिखा हुआ है कनेक्टेड विद द लॉ और इट्स एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि जो लॉ से कनेक्टेड हो या उसके एडमिनिस्ट्रेशन से। एडमिनिस्टर करना, एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है किसी भी चीज को एडमिनिस्टर करना इन अ अथॉरिटेटिव वे। ठीक है सर, तो हमने लीगल का मतलब तो क्रैक डाउन कर लिया। सर्विसेज की बात करी जाए तो सर्विसेज की अगर हम बात करें तो दो तरह की सर्विस का मतलब आप बता सकते हैं। पहली सर्विस तो वो होती है जिसको हम नौकरी से समझते हैं कि सर कोई नौकरी कर रहे हैं तो उसको हम सर्विस कहते हैं, जैसे कि सिविल सर्विसेज बड़ा कॉमन है। उसके अलावा दूसरा सर्विस का मतलब क्या हो सकता है, जैसे कि हर जगह पे, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर स्कूल कॉलेजेस में एनएसएस की ब्रांच होती है, उसका फुल फॉर्म क्या होता है, नेशनल सर्विस स्कीम। वो सर्विस किस लिए है वहां पे, वो कोई नौकरी कर रहे हैं क्या? नहीं, वो सर्विस है एक तरह की हेल्प करने के लिए, लोगों के वेलफेयर के लिए, यानी कि एक तरह का आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं किसी को, एक टेम्पररी एंटिटी है यहाँ पे नौकरी की कि आप किसी की हेल्प करने के लिए, वेलफेयर के लिए सोसाइटी के आप कोई काम कर रहे हैं। यहाँ पे इन दोनों ही डेफिनेशन का मतलब है, इन दोनों ही डेफिनेशन का रेलेवेंस है। सर्विसेज के नीचे क्या लिखा है पढ़ते हैं, द वर्क परफॉर्म्ड बाय, यानी कि कोई कार्य जो आपने किया हो, और क्या है वन दैट सर्व्स, यानी कि कोई आदमी जो कोई, कोई काम सर्व कर रहा हो, किसी पर्पस को सर्व कर रहा हो तब। और तीसरा क्या लिखा हुआ है, contribution to the welfare of others. ये तीनों चीजें हमारे लिए यहाँ पर रिलेवेंस हैं, क्योंकि लीगल सर्विस अथॉरिटीज में जो लीगल सर्विसेज है, यानी जो सर्विसेज का टर्म है, वो इन तीनों ही एंटिटीज को देखता है। इसको आगे हम देखते हैं, अथॉरिटी पे आते हैं। तो सर अगर अथॉरिटी की बात करी जाए तो बड़ा भारी शब्द है, लोग अलग-अलग तरीके से इसका मतलब समझते हैं। अथॉरिटी का मतलब क्या हो सकता है? अथॉरिटी का मतलब हो सकता है कि किसी के ऊपर आपकी कोई पावर होना, आपके पास कंट्रोल होना किसी चीज़ का, उसको हम सिंपली अथॉरिटी से कह सकते हैं। जैसे हम कहते हैं हायर अथॉरिटीज़ के पास ये एप्लीकेशन जाएगी, हायर अथॉरिटीज़ इसकी परमिशन देंगे, वही मतलब यहाँ पे भी है। क्या लिखा हुआ है अथॉरिटी का? The power and right to give orders and make others obey. कितना स्ट्रिक्ट फॉर्म में लिखा हुआ है ये डेफिनेशन। कई लोग इसी पे ऑब्जेक्ट कर देंगे कि सर आप इतना ज्यादा उसको टिपिकल डिक्टेटरशिप टाइप की चीज साउंड कर रही है, ऐसा नहीं है, लेकिन अथॉरिटी को समझने के लिए आसान शब्दों में ये डेफिनेशन अच्छी है। यानी कि आपका ऑर्डर है किसी लोअर, आपके जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनके ऊपर, आप एक अथॉरिटी होल्ड कर रहे हैं किसी के ऊपर, वो लोग आपको आंसरेबल हैं, तो आप उसको अथॉरिटी कहेंगे। तो हमने लीगल सर्विसेज और अथॉरिटी तीनों ही शब्द का मतलब यहाँ पे देख लिया। अब हम इन तीनों को जोड़ के देखते हैं।
लीगल का मतलब क्या है? लीगल का मतलब हमने समझा कोई चीज जो लॉ से रिलेटेड हो, यानी कि Legal Service Authority में लीगल का मतलब क्या हुआ, यानी कि एक लॉ रिलेटेड बॉडी है, यानी कि ये लॉ के फील्ड से गवर्निंग एक बॉडी है। ठीक है सर, हम समझ गए। सर्विसेज का मतलब क्या है? सर्विसेज मतलब हमने समझा था कि लोगों के वेलफेयर और वेलबींग के लिए काम करना। तो इसका मतलब हमने यहां पे क्या समझा, यहां पे हमने ये समझा कि लीगल का मतलब था लॉ से रिलेटेड, सर्विसेज का मतलब लॉ से रिलेटेड कोई सर्विस है जो लोगों के वेलफेयर और वेलबींग के लिए प्रोवाइड करी जा रही है। और अथॉरिटी का मतलब क्या है, ये जो लीगल बॉडी है जो लोगों के सर्विसेज के लिए काम कर रही है, ये एक अथॉरिटेटिव बॉडी है, यानी कि हम यहाँ बात कर रहे हैं उन बॉडीज की, उन गवर्निंग बॉडीज की जो इस सर्विस को प्रोवाइड करने के लिए एक अथॉरिटी होल्ड करती हैं, उसके लिए आंसरेबल हैं और अपने सबॉर्डिनेट्स को इसका काम करवाएंगी। सिंपल शब्दों में आपको समझ में आ चुका होगा कि Legal Service Authority का शब्द का मतलब क्या है, अगर स्क्रैच से समझना हो। आगे बढ़ते हैं सर। अब चूंकि हमने इसका मतलब समझ लिया तो थोड़ा सा बैकग्राउंड भी देख लेते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा टेक्निकल, थोड़ा सा टेक्निकल होंगे, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा टेक्निकल होते हैं। 1995 और 1987 दो डेट्स लिखी हुई हैं। अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं, अगर आपने इससे पहले एडीपीओ का एग्जाम दिया है या इस एक्ट को बाई वर्च्यू किसी भी तरीके से पढ़ा है, या अगर आपने इंटर्नशिप करी है, तो आपको पता होगा कि 1987 में एक एक्ट था, लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट नाम का। ऐसा एक्ट है ना, बस इसके बारे में अभी हम इतना ही जानेंगे कि लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट है एक, जो कि 1987 में, जिसका ईयर है, कमेंसमेंट ईयर है 1987। और 1995 क्यों लिखा हुआ है सर? 1995 में इस एक्ट के अंतर्गत एक बॉडी बनी नालसा नाम की। नालसा क्या है? नेशनल Legal Service Authority. ठीक है सर, ये आपको समझ में आ गया। अब आप बोलेंगे ये ना, ये नालसा क्या है, नेशनल Legal Service Authority क्या है, हम आगे समझेंगे। अभी आप सिर्फ इतना समझिए कि 1995 में नालसा नाम की एक बॉडी बनी जो कि 1987 के एक्ट से बनी। ये भी आपने क्रैक डाउन कर लिया, बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल 39 है, आपको पता होगा आर्टिकल 39 है किसके अंडर में आता है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के अंडर में आता है क्या, बताइएगा मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में। तो आर्टिकल 39 है जो कि ऑब्वियसली अमेंडमेंट से ऐड हुआ है, कौन से अमेंडमेंट से ऐड हुआ है ये भी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे नीचे बताइए कि 39 है कौन से अमेंडमेंट से ऐड हुआ है। मैं आपको ऑप्शंस भी दे देता हूँ, फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट या फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट, बस मुझे इतना बता दीजिए, बहुत है, सफिशिएंट है। और अगर आप ईयर भी बता पाए बिना देखे तो ये और भी अच्छी बात है लॉ स्टूडेंट्स के लिए। तो खैर आगे बढ़ते हैं। 1995 में एक नालसा नाम की बॉडी बनी जो कि 1987 के एक्ट के अंतर्गत बनी थी। नालसा का काम क्या था? नालसा का काम यह था कि वो एक अथॉरिटेटिव बॉडी है नेशन वाइड, आगे इसके बारे में पढ़ेंगे। आर्टिकल 39 ए किस बारे में बात करता है? फ्री लीगल एड के बारे में। देखिए नीचे लिखा हुआ है फ्री लीगल एड। एक बार इस लाइन को पढ़ लें क्या? पढ़ लेते हैं। State shall secure that the operation of the legal system promotes justice on a basis of equal opportunity and shall in particular provide free legal aid. ये 39 ए बात कर रहा है स्टेट की। स्टेट मतलब हमारे देश की जो गवर्नमेंट है, यानी कि जो अथॉरिटी है हमारे जो देश को चला रही है, उसके ऊपर एक ड्यूटी बाउंड कर रहा है कि स्टेट को ये काम करना चाहिए कि फ्री लीगल एड दी जाए। फ्री लीगल एड का मतलब क्या है? एड जैसे कहते हैं ना फर्स्ट एड, पहली मदद पहुंचाना, तो एक तरह की मदद है वो किसके लिए? जो लोग को जरूरत है इसकी। यानी कि आप सोच के देखिए, इतना महंगा है हमारे जस्टिस सिस्टम को पाना या हमारे देश में जस्टिस को पाना कई बार थोड़ा मुश्किल है, थोड़ा महंगा हो जाता है। हर पर्सन इसके लिए एलिजिबल नहीं है, हर पर्सन के पास इतना पैसा नहीं है कि वो एक अच्छे वकील को अफोर्ड कर पाए और सारी की सारे प्रोसीजर को फुलफिल कर पाए। तो क्या यहाँ पे एक ड्यूटी नहीं बनती स्टेट की कि सर आप एक ऐसा प्रोविजन बनाइए कि जो लोग नीडीज है, जिनको उसकी जरूरत है, उनको ये एटलीस्ट जस्टिस सिस्टम जो है ना फ्री में अवेलेबल हो या मिनिमम कॉस्ट में अवेलेबल हो। तो सरकार ने बोला बिल्कुल, हम तो इस बात को मानते हैं। उसी के तहत ये एक्ट बना, उसी के तहत ये बॉडी बनी, उसके सबॉर्डिनेट बॉडीज बनी और इसके अंडर में काम शुरू हुआ। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज ये बहुत बड़े स्केल पे काम कर रहा है। अगर आपके पास थोड़ा सा भी टाइम हो तो आप चाहें तो इसकी वेबसाइट पे जाके एक बार चेक कर सकते हैं, आपको समझ में आएगा कि किस मैग्नीट्यूड पे यहाँ पे काम हो रहा है। खैर आगे बढ़ते हैं। तो आर्टिकल 39 हमें समझ में आ गया और इसमें एक और पर्सपेक्टिव आता है कॉन्स्टिट्यूशन का, इक्वालिटी बिफोर लॉ। कौन से आर्टिकल में दिया हुआ है? नीचे कमेंट सेक्शन में। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। हमने सर उसका बैकग्राउंड देख लिया, हमने टर्मिनोलॉजी को ब्रेक डाउन कर लिया। अब जरा देखते हैं स्ट्रक्चर को, जैसा मैंने आपको बताया, जहां पे आपको लग रहा होगा थोड़ा सा डाउट। एक एग्जांपल से समझते हैं। सुप्रीम कोर्ट होता है, हाई कोर्ट होता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है। सुप्रीम कोर्ट देश का इकलौता, हाई कोर्ट स्टेट का इकलौता। सुप्रीम कोर्ट के नीचे काम करता है लेकिन स्टेट में सबसे ऊपर की बॉडी है और उसके नीचे काम करते हैं डिस्ट्रिक्ट और सेशंस कोर्ट, ये हमें पता है। वैसे ही नालसा है। ना, नालसा क्या है? नाम के आगे लगा हुआ है नेशनल, यानी पूरे नेशन वाइड की इकलौती बॉडी जो कि दिल्ली में है, नेशनल Legal Services Authority. ये एक नेशनल लेवल एपेक्स बॉडी है। जैसे सुप्रीम कोर्ट को एपेक्स कोर्ट कहते हैं, वैसे ये नेशन वाइड एपेक्स बॉडी है जो कि इकलौती है, जो इस लीगल सर्विसेज के काम को करती है, इस काम को देखती है, गवर्न करती है और अपने जितने भी सबॉर्डिनेट बॉडीज हैं उनको गवर्न करती है। अब अगर एक नेशन वाइड है, उसने सारे नेशन को देखा, ठीक है सर, लेकिन उसके नीचे कोई भी एक दूसरी इमीडिएट बॉडी भी तो होनी चाहिए ना, गवर्निंग बॉडी तो हर स्टेट में भी होगी। उसी तरह होती है स्टेट Legal Service Authority, इसको हम कहते हैं नालसा, जिसको हमने पिछली स्लाइड में यहां पढ़ा था, और इसको हम कहते हैं सालसा। सालसा खाने को भी कहते हैं, एक फॉर्म ऑफ डांस को भी कहते हैं। अब एक और ऐड कर लीजिए तीसरा फॉर्म, वो क्या है? यहाँ पे स्टेट Legal Service Authority, ये स्टेट की हाईएस्ट बॉडी। यहाँ पे एपेक्स वर्ड का इस्तेमाल नहीं करना है। क्यों नहीं करना है सर? इसलिए नहीं करना है क्योंकि एपेक्स मतलब इकलौता और सबसे सुप्रीम, और वो कौन है? नेशनल Legal Service Authority. उसके बाद आता है स्टेट Legal Service Authority, ये हर स्टेट में काम करता है, ये नालसा के तो नीचे काम करता है लेकिन इसके नीचे डिस्ट्रिक्ट की जो अथॉरिटीज है वो काम करती हैं। फिर इसके बाद कौन आता है? डिस्ट्रिक्ट Legal Services Authority. ये कौन है सर? यानी कि ये नेशन को पूरा देख रहे हैं, ये स्टेट की एपेक्स बॉडी है। अब हर स्टेट में कई डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो उन डिस्ट्रिक्ट्स की इकलौती जो बॉडी होगी वो होगी डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority. अब आपने देखा इन तीनों में अथॉरिटी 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 लिखा हुआ है। यहां क्या लिखा है? तालुका लीगल सर्विस कमेटी। अब ये क्या है सर, कमेटी कहां से ले आए आप? मैं आपको बताता हूं। ये तीनों जो है ना, national legal service authority, district legal service authority और स्टेट Legal Service Authority, ये तीनों कंपल्सिव बॉडी है। यानी कि हर स्टेट में एक सालसा का ऑफिस होगा और हर डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority होगी। लेकिन हर तालुका, तालुका का मतलब क्या है? तालुका का मतलब होता है सब डिवीजन। जैसे आपने एसडीएम पढ़ा होगा, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी सब डिवीजन होते हैं। तो अगर आप अपने डिस्ट्रिक्ट का एग्जांपल लेके समझ सकते हैं, तो हर सब डिवीजन में यानी कि हर तालुका लेवल पे अगर लगा किसको, सालसा या नालसा, यानी कि स्टेट Legal Service Authority को या नेशनल Legal Service Authority को, अगर डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority ने ऐसा रिकमेंडेशन भेजा तो वो क्या कर सकते हैं, वो तालुका लेवल लेवल पे भी लीगल सर्विसेज कमेटी का एस्टैब्लिशमेंट कर सकते हैं। ये एक अथॉरिटेटिव बॉडी नहीं होगी, इसका काम सिर्फ ये होगा कि केस का जल्दी आपका रिड्रेसल हो जाए, लोगों के लिए ज़्यादा ईजिली एक्सेसिबल हो जाए। अब जैसे दिल्ली जैसा शहर है तो, या मुंबई जैसा शहर है, या लखनऊ जैसा शहर है, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलेटेड शहर है, वहाँ पे एक ही ऑफिस को सबको संभाल पाना मुश्किल है, तो उन्होंने तालुका लेवल पे छोटे छोटे ऑफिसेज और कमेटीज़ बना दी जो इसके लिए काम करेंगे और अपने ऑफिसेज को वहाँ बैठा दिया, ईजिली काम हो जाएगा। बस यही इसका मतलब है। तो हमने यहाँ पे ये पढ़ा कि स्ट्रक्चर ऑफ अथॉरिटीज़ क्या है, national legal service authority, state legal service authority, उसके नीचे काम करेगी डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी, और अगर जरूरत पड़ी तो ये तालुका लीगल सर्विसेज कमेटी आ जाएगी। ठीक है सर, इसको एक एग्जाम्पल से हम इजिली कोट डाउन करते हैं, आप समझ जाएंगे। मेरा ऐसा मानना है कि आप सब लोग जो है जो अभी लॉ पढ़ रहे होंगे या लॉ पढ़ चुके होंगे, या आप जो नॉर्मल व्यूअर्स हैं हमारे, वो भी आप कभी ना कभी हायर एजुकेशन में गए होंगे, आपने अपनी कॉलेज की पढ़ाई पूरी करी होगी, अगर नहीं करी है तो आपके फ्रेंड फैमिली किसी ने तो करी होगी। तो आप कॉलेज के एक ऐसी चीज़ है जहाँ से आप जल्दी रिलेट करते हैं, क्योंकि आप वहाँ से या तो बहुत रिसेंटली पास आउट हुए हैं या तो आप उससे बहुत स्ट्रांगली कनेक्टेड रहे हैं एक लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के आपके लर्निंग फेज के। तो इसके एक एग्जाम्पल से समझते हैं। संस्थान जिसको हम कहते हैं, एक विश्वविद्यालय का एग्जाम्पल हम यहाँ पे लेंगे। अगर आप कभी यूनिवर्सिटी गए होंगे, उसको चार छः महीने जाने के बाद पता चला होगा, अरे बाप रे, एक कोई इंसान है जो सफ़ेद या काली रंग की गाड़ी में आते हैं, जिसके साथ एक पुलिस गार्ड रहता है और सब लोग उसके आगे जी हजूरी करते हैं। आप टीचर की करते हैं, टीचर अपने डिपार्टमेंट की हेड की, आपको तो पता था डिपार्टमेंट का हेड सबसे बड़ा है, स्कूल में देखा था प्रिंसिपल होते हैं, लेकिन यहाँ तो कोई बहुत बड़ा नाम है, कौन है ये? ये है वाइस चांसलर। वाइस चांसलर जो होते हैं वो किसी यूनिवर्सिटी के सबसे टॉप के ऑफिसर होते हैं, मतलब कि पूरी यूनिवर्सिटी उसके अंडर में काम करेगी। ठीक है सर, जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है हेड ऑफ द इंस्टीट्यूट. तो वाइस चांसलर को हम क्या समझ लेते हैं? नालसा। नालसा मतलब नेशनल Legal Service Authority. पूरी यूनिवर्सिटी में एक होता है, नालसा भी पूरे देश में एक होती है। समझ में आ गया हमें? अगर एकेडमिक पोजीशन की बात करी जाए तो वाइस चांसलर के नीचे अगर कोई काम करता है तो वो होते हैं डीन्स। डीन्स कैसे सर? आपको अगर शॉर्ट टर्म में समझाऊं तो वाइस चांसलर होता है वो पूरी यूनिवर्सिटी को संभालता है। अब यूनिवर्सिटी में कई सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो हर डिपार्टमेंट का एक हेड होता है, हेड के नीचे फैकल्टीज काम करती हैं, लेकिन स्कूल भी होते हैं हर यूनिवर्सिटी में। स्कूल का मतलब क्या है? जैसे स्कूल ऑफ लॉ, उसके अंदर एक लॉ डिपार्टमेंट होगा, लेकिन स्कूल ऑफ आर्ट्स, उसके अंदर आर्ट्स के जितने भी सब्जेक्ट हैं, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, हिंदी, इंग्लिश, वो सारे के सारे डिपार्टमेंट्स होंगे, उन डिपार्टमेंट्स के अपने हेड्स होंगे और उन सभी हेड्स के ऊपर एक डीन होगा जिसका काम होगा उस पूरे स्कूल को, यानी कि आर्ट्स की पूरी फैकल्टी को जितने भी डिपार्टमेंट्स आते हैं वो उसको रिपोर्ट करेंगे। किसको? डीन को। तो उसी तरह से वाइस चांसलर के नीचे काम कौन कर रहा है एकेडमिक लेवल पे? डीन। डीन कौन है? हेड ऑफ द स्कूल है। स्कूल के अंडर में कितने आते हैं? बहुत सारे डिपार्टमेंट्स आते हैं। सिमिलरली ये रिजेंबल करता है डीन नाम का शब्द सालसा से। जैसे कि हमारा जो देश है उसमें बहुत सारे स्टेट्स हैं, वैसे ही एक एक इंस्टीट्यूशन है, उसके अंदर बहुत सारे स्कूल्स हैं, वो स्कूल्स को हेड कर रहे हैं कौन? डीन। उसी तरह से हर स्टेट को हेड कौन कर रहा है? सालसा। अब ये स्कूल हो गया, स्कूल के अंदर काम कर रहे हैं बहुत सारे डिपार्टमेंट्स। जैसा कि आपको पता है आपके लॉ डिपार्टमेंट होंगे, उसके एक हेड होंगे, आपके इंग्लिश डिपार्टमेंट होगा, उसके एक हेड होंगे। तो उसी तरह से डिपार्टमेंट को रिजेंबल कर रहा है डालसा, यानी कि डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटीज।
और टालसा जो कि मतलब टीएलएससी जो कि नॉर्मली सस्टेन नहीं करता है, जब जरूरत पड़े तो ये रिजेंबल कर रहा है किसको, फैकल्टीज को रिजेंबल कर रहा है जो आपको पढ़ा रहे हैं, क्योंकि ये माइन्यूट लेवल पे आ रहा है, इनके पास कोई अथॉरिटी नहीं है, फैकल्टीज के पास भी नहीं होती, उनका काम है केवल पढ़ाना। इसी तरह इनका काम है केवल आप तक जस्टिस को पहुंचाना, आपके लिए जस्टिस ज़्यादा एक्सेसिबल बनाना, बस इतना ही काम है। और हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को हमने डालसा में क्यों लाए? डालसा में इसलिए लाए क्योंकि वो जो है एक डिस्ट्रिक्ट में काम करता है, जिस तरह एक डिपार्टमेंट एक माइन्यूट लेवल पे काम करता है और उसके हेड कौन होते हैं, डिस्ट्रिक्ट Legal Service Authority. ये सबऑर्डिनेट होते हैं डीन्स के, डीन्स होते हैं वाइस चांसलर के। सिमिलरली डालसा सबऑर्डिनेट होता है सालसा का और सालसा सबऑर्डिनेट होता है नालसा का। ठीक है सर, जरा ऑब्जेक्टिव्स भी देख लेते हैं कि असल में ये Legal Service Authority के ऑब्जेक्टिव क्या है। आपको स्ट्रक्चर समझ में आ गया है किस तरह काम करते हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है? पहला तो ऑब्जेक्टिव है फ्री लीगल एड, यानी कि न्याय सबके लिए, सबको मुफ्त में न्याय मिलना चाहिए। आप सबको तो नहीं दे सकते, देश की जो इकोनॉमी है वो डाउन हो जाएगी, तो क्या करें, जिन लोगों को सच में ज़रूरत है पहले तो उनको उन तक पहुंचाइए ना, जिनके पास सच में पैसा नहीं है, जो गरीब हैं, जो मजबूर हैं, उन तक न्याय पहले पहुंचे। उसके बाद हम देखेंगे कि अगर हमें लगा कि हमारी इकोनॉमी इतनी ग्रो कर गई तो हम धीरे धीरे और भी कम करते जाएंगे किसको, हमारे एक्सेस टू जस्टिस के रेट को। ठीक है सर, ये हमने देख लिया। उसके बाद हमें और क्या देखना है, लीगल अवेयरनेस, यानी हम सब यहाँ पे आके फंस जाते हैं, हम सोचते हैं केवल फ्री में लीगल एड देना ही काम है किसका, Legal Service Authority का। ऐसा नहीं है। लीगल सर्विस अथॉरिटीज के जो ऑफिसेज हैं, जो बॉडीज हैं, वो लीगल अवेयरनेस पे भी बहुत ज्यादा काम करते हैं। जैसा आपको पता होगा पैरालीगल वॉलंटियर, जो आप में से बहुत लोग रहे होंगे, जिसको हम आगे एक्ट में पढ़ेंगे, वो लोग जाके गांव गांव अवेयर करते हैं किसको, गांव के लोगों को, कि सर आप इस स्कीम के अंडर आते हैं। यानी सोचिए कितनी अच्छी बात है, उन्होंने सिर्फ स्कीम बना के वो रुके नहीं, उन्होंने इस बात की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि हम हर गांव गांव घर घर जाके लोगों को ये बताएंगे कि सर आप स्कीम के अंडर आते हैं और आइए आप इसका फायदा उठाइए। इसलिए हमें इसकी तारीफ करनी चाहिए। साथ ही साथ लोक अदालत भी उसका एक बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव है। आपको जैसे पता होगा लोक अदालत जो है वो एडीआर के अंदर में आता है। एडीआर के फुल फॉर्म नीचे कमेंट सेक्शन में। लोक अदालत में क्या होता है, इस कहा जाता है, अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे, इसको हम एक्ट में और डिटेल में पढ़ेंगे, इसमें कहा जाता है कि कोई भी पार्टी हारती नहीं है, दोनों ही पार्टी जीतती है। इसमें एक तरह से कॉम्प्रोमाइज कराया जाता है दोनों पार्टी के बीच में, और सेटलमेंट और कॉम्प्रोमाइज होने के बाद में उनके केस को क्या कर दिया जाता है, ऑफ, ओके थैंक यू बोल दिया जाता है कि सर ठीक है, आपका केस अब खत्म हुआ, आपके बीच में अब जो है एक एग्रीमेंट हो चुका है। ठीक है सर। और ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, जस्टिस फॉर ऑल, न्याय सबके लिए, जो मैं आपको बार बार बता रहा था। और साथ ही साथ कंपनसेशन भी कुछ क्रिमिनल केसेस में Legal Service Authority प्रोवाइड करती है। किसको प्रोवाइड करेगी, केवल विक्टिम को प्रोवाइड करेगी ऑब्वियसली। यानी ये हमारा डाउट सर क्लियर हो गया। अब इस वीडियो के एंड पे आते हैं और देख लेते हैं एक बार क्विकली, ये पूरा डिटेल नहीं है लेकिन एक बार जानने समझने के लिए मैं जिसकी बात कर रहा था कि Legal Service Authority स्कीम के अंडर में आपको फ्री में लीगल एड प्रोवाइड करी जाती है। यानी कि ये जो पीछे कुछ नाम दिए हुए हैं इन लोगों को फ्री में लीगल एड, यानी अगर आप इस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो आपको फ्री में एक वकील प्रोवाइड करेगी सरकार और आपके पूरे केस का खर्च उठाएगी। कौन है ये लोग, जल्दी जल्दी देख लेते हैं। तो पहला पॉइंट बात करता है वुमेन एंड चिल्ड्रन की, यानी कि कोई भी बच्चा जिसकी उम्र 18 साल से कम हो और कोई भी महिला, कोई भी महिला मतलब कोई भी महिला, अगर इस देश की कोई बड़ी बॉलीवुड एक्ट्रेस हो, दीपिका पादुकोण हो, ऐश्वर्या राय हो, जिनकी वेल्थ मिलियंस ऑफ डॉलर्स में है, कई सौ करोड़ में इनकी वेल्थ होगी, वो हो या कोई भी ऐसी महिला जो कि एक गरीब महिला हो जो सड़क में अपने बच्चे का, अपनी फैमिली का पेट पालने के लिए भीख मांगती हो, इन दोनों को ही सरकार फ्री में वकील प्रोवाइड करेगी और साथ ही साथ उनके केस में होने वाले सारे एक्सपेंसेस को भी बेयर करेगी। ये हमारे लीगल एड की स्कीम के अंडर में आता है। साथ ही साथ अगर आप मेंबर हैं एस सी या एस टी कम्युनिटी के, यानी कोई भी मेंबर जो एस सी या एस टी कम्युनिटी को बिलोंग करता है, उनको भी फ्री में पूरी की पूरी लीगल एड प्रोवाइड करी जाएगी। इंडस्ट्रियल वर्कमैन यानी कि इंडस्ट्री में जो काम करने वाले मजदूर हैं वो भी इसके हकदार होंगे। अगर कोई विक्टिम है, किसका कोई मास डिजास्टर हो गया, कोई वायलेंस हुआ, कोई फ्लड हुआ, ड्रॉट, अर्थक्वेक, इंडस्ट्रियल डिजास्टर, किसी भी किस्म के डिजास्टर जो होता है, चाहे वो नेचुरल हो या मैन मेड हो, मैन मेड में कुछ कैटेगरीज हैं, तो भी वो इंसान हकदार होता है फ्री में लीगल एड का। साथ ही साथ कोई डिसेबल्ड पर्सन यानी किसी भी प्रकार की डिसेबिलिटी हो तो भी आप एलिजिबल होंगे किसके लिए, फ्री लीगल एड के। पर्सन इन कस्टडी, कस्टडी का मतलब क्या है, सीआरपीसी में हम पढ़ते हैं। कस्टडी का मतलब ये है कि जब पुलिस आपको अरेस्ट कर ले, आपको कन्फाइन कर ले, तब जो है आप हकदार होंगे किसके, फ्री लीगल एड के। वो पर्सन जिनकी एनुअल इनकम, ये जानने लायक टॉपिक है, हर स्टेट की एनुअल इनकम अलग है। जैसे मुंबई में जो आदमी रह रहा है जिसकी एनुअल इनकम एक लाख रुपए है, तो उसकी एनुअल इनकम कुछ भी नहीं है, यानी एक महीने में एक लाख कमाने वाला व्यक्ति मुंबई में हो सकता है गरीब माना जाएगा या माना जाएगा इतना वेल टू डू नहीं कर रहा है। लेकिन कोई पर्सन जो कि एक लाख रुपए महीना कमा रहा है किसी छोटे शहर में, मान लेते हैं कि हमारे छत्तीसगढ़ का कोई ऐसा शहर जो इतना अभी डेवलप नहीं है, जो नया नया डिस्ट्रिक्ट बना है, जैसे सारंगढ़ अभी एक नया डिस्ट्रिक्ट बना, वहां पर कोई पर्सन अगर एक लाख रुपए महीना कमा रहा है तो वो बहुत आराम से सस्टेन कर सकता है, जो कि बड़ी ऑब्वियस सी बात है। इसलिए हर स्टेट की एक सीलिंग लिमिट बनाई गई, हर स्टेट ने एक अमाउंट को डिसाइड किया कि उस अमाउंट से कम कमाने वाला व्यक्ति पर एनम में उसको माना जाएगा गरीबी रेखा के नीचे, सिर्फ फ्री लीगल एड स्कीम के लिए, और उसको फ्री में लीगल एड दी जाएगी। जैसे कि महाराष्ट्र के लिए है तीन लाख रुपए पर एनम और स्टेट ऑफ छत्तीसगढ़ के लिए है डेढ़ लाख रुपए, यानी कि अगर आप छत्तीसगढ़ में डेढ़ लाख रुपए से कम कमा रहे हैं सालाना तो आपको फ्री में लीगल एड मिलेगा और सरकार आपको फ्री में वकील प्रोवाइड करेगी। और साथ ही साथ क्या है, अगर आप ह्यूमन ट्रैफिकिंग के शिकार हैं या आप खुद एक भिखारी हैं या बेगर हैं जिसको हम कहते हैं, सॉरी फॉर माय वर्ड्स, तो आप इस फ्री लीगल एड स्कीम के अंडर में आएंगे और आप जो है फ्री में वकील को हासिल कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ के बारे में, जिसमें हमने पढ़ा कि लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ एक्चुअल में होती क्या है, उसके इंट्रोडक्शन को समझा, वो कैसे वर्क करती है उसको थोड़ा सा टच किया और उसका स्ट्रक्चर क्या है इसको समझा। आई होप ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। और मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आप में से कोई ऐसे बच्चे हैं जो हमारे यहाँ पे आके एडीपीओ की या सिविल जज की कोचिंग करना चाहते हैं, तो मैं आपको बता दूं Bilaspur में मंगला चौक के हमारा जो सेंटर है वहाँ पे जुडिशरी की क्लासेज और एडीपीओ की क्लासेस चलना शुरू हो चुकी हैं। तो अगर आपको इंटरेस्ट हो तो आप वेट बिल्कुल भी मत करिए, आप हमारे सेंटर को विजिट कर लीजिए, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर लीजिए, या Competition Community की वेबसाइट पे जाके भी आप हमारे जो ऑप्शंस है स्टडीज़ के और हमारे जो प्लान्स हैं उनको देख सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से यहाँ पढ़ाया जाता है, लाइव क्लासेस चलती हैं और साथ ही साथ आपको स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाता है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। इसके फॉलोअप में हम लेके आएंगे लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट का पूरा का पूरा लेक्चर, जिसमें हम दो या तीन वीडियो में इस पूरे एक्ट को पढ़ के खत्म करेंगे। तो आप फॉलोअप में ही रहिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।